Actions have consequences. Newton ने ही कहा था अपने third law में कि for every action there is an equal and opposite reaction. आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने कुछ प्लान बनाया हो और वो प्लान फेल हो गया हो? इनफैक्ट एक चीज ट्राई करो, अपने दिमाग की कैसेट को रिवाइंड करो और वो सब यादों को देखो जिनमें सब कुछ एग्जैक्टली आपके बनाए प्लान के मुताबिक गया था। है कोई ऐसी याद? बहुत रेयर होता है जब हम जो चाहते हैं एग्जैक्टली वैसा ही हो। तो ये प्लान काम क्यों नहीं करते? क्योंकि हम सिर्फ एक्शन प्लान करते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस नहीं। ये तो वही बात हो गई कि सीन में दो लोग हैं और मैं सिर्फ एक किरदार के सारे डायलॉग पहले लिखूं और फिर दूसरे के। क्योंकि रियलिटी में जब एक इंसान कुछ कहेगा दूसरे से तो वो दूसरा भी कोई जवाब देगा ना, और उसका जवाब सुन के ही पहला वाला अपनी अगली लाइन कहेगा। क्योंकि हमारा हर एक्शन दूसरे में रिएक्शन पैदा करता है और कभी-कभी वो होता है फुली ऑपोजिट रिएक्शन। और ये बात हमारे इस एपिसोड के किरदार से बेहतर कोई नहीं समझता अभी, क्योंकि इनकी जिंदगी में आज पहली बार Newton ka third law इन्हें भारी पड़ा है। आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि क्या होता है दो 16 साल के यंग एडल्ट्स की सोच में जब उनकी गाड़ी उनके बनाए प्लान की पटरी से अलग ही दौड़ने लगती है। मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं School Of Ishq. ये है episode 9, day 3, Wednesday February 13, 2002। फिर से सुबह के 8 बजे हैं, लेकिन आज सुबह रोहान और सुहाना की तरह Sunaina Aur Rohan को प्रपोजल रूम के कमरे की दीवारों पर अपना नाम पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कल शाम को सुनैना ने ही स्कूल प्रेसिडेंट के साथ मिलकर ये प्रिंटआउट्स निकाले हैं और आज सुबह 7 बजे सबसे पहले पहुंचकर दीवारों पर लगाए हैं। एक अलग टाइप की सज़ा है ये, जहां सुनैना को अपने क्रश का नाम अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ पेस्ट करना पड़ा। And despite being the vice president, Sunaina ने एक सेकंड के लिए भी कोई हेरा फेरी करने का नहीं सोचा।
लेकिन रोहन सुनैना जितना सिंसियर और ऑनेस्ट नहीं है। उसने कल फुल कोशिश करी थी सुनैना को कन्विंस करने की कि उसे अपनी पावर को यूज़ करना चाहिए रूहान और सुहाना को तोड़ने के लिए, या एक्चुअली जुड़ने से पहले ही अलग करने के लिए। और तब सुनैना का एक ही जवाब था, रूहान और सुहाना अब दो ऑपोजिट फेसिंग मैग्नेट्स हैं, इनका मिलना तो अब कोई भी नहीं रोक सकता। और किस्मत ने इन दोनों के साथ जो खेल खेला है, अब उनकी यही सज़ा है कि उन्हें इस अट्रैक्शन को लाइव देखना पड़ेगा। तो आज सुबह सुनैना और रोहन की नज़र प्रपोजल रूम या बाकी के सब प्रॉम कपल्स पर नहीं, सिर्फ रूहान और सुहाना पर है। तो वो पहली प्री क्लासेस ब्रेक, वो आठ से साढ़े आठ वाली, उस ब्रेक में इन दोनों ने जासूसों की तरह रूहान और सुहाना को फॉलो किया। ज़्यादा मुश्किल नहीं था उनके करीब रहना, क्योंकि वो दोनों तो अपने ही बबल में घूम रहे थे स्कूल के हॉल से। लेकिन एज होप्ड, रोहन को उनके इस पहले एक्सचेंज में एक एडवांटेज तो दिखी। रोहान और सुहाना दोनों काफ़ी ऑकवर्ड थे। 20 मिनट में मुश्किल से दो मिनट ऑफ एक्चुअल बातें करी होंगी उन्होंने। सुनैना को ये बात इतनी इम्पोर्टेंट नहीं लगी, क्योंकि उसको लगा कि अगर वो सुहाना की जगह होती भी रोहान के साथ, तो शायद वो भी इतना ऑकवर्ड फील करती। लेकिन सुनैना ने भी एक एडवांटेज नोटिस करी कि इस पहली बातचीत में तो दोनों के बीच में दो से तीन फीट की दूरी थी। एंड थैंक गॉड उन्होंने एक दूसरे का हाथ नहीं पकड़ा और उनके हाथ ना मिले, इसलिए एट 8:25 AM Rohan ने सुनैना को कहा कि क्लासेस शुरू होने से पहले उन्हें इन दोनों को अलग करना होगा इंफॉर्मेशन निकालने के लिए, क्योंकि सबसे पहले वो दोनों एक कंफ्यूजन क्लियर करना चाहते हैं कि उनकी चिट्स काम क्यों नहीं करे। सुनैना भी रिलक्टेंटली मान गई और दोनों सामने खड़े हो गए रूहान और सुहाना के। फिर सुनैना सुहाना को एक तरफ ले गई और रोहन रूहान को दूसरी तरफ। लेकिन इससे पहले दोनों अपना मेन सवाल पूछ सकते, रूहान और सुहाना ने उनसे पूछ लिया, same question, who's your prom date? तो उन्हें जवाब देना पड़ा और फिर क्या होना था, दोनों एक्साइट हो गए क्योंकि अब सुहाना और उसकी बेस्ट फ्रेंड सुनैना अब साथ में प्रॉम जाएंगे।
और रोहान और रोहन, जो वैसे तो बेस्ट फ्रेंड्स नहीं हैं, क्योंकि बहुत कम टाइम से एक दूसरे को जानते हैं, और वो भी सिर्फ़ क्रिकेट की वजह से, लेकिन दोनों की लाइफ में अभी बेस्ट फ्रेंड की पोजीशन वेकेंट है। और अब तो उन दोनों की प्रॉम डेट्स बेस्ट फ्रेंड्स हैं। अब तो इन दोनों को भी बेस्ट फ्रेंड बनना पड़ेगा। और फिर शुरू हो गए रोहान और सुहाना के क्वेश्चंस रोहन और सुनैना से। अलग अलग से ऑफ़ कोर्स ये कैसे हुआ? कब शुरू हुआ? क्या बात करी है तुम दोनों ने अभी तक? पहले क्यों नहीं बताया मुझे? बेसिकली रोहान और सुहाना का एटीट्यूड तो ऐसा है अभी कि वो दोनों तो अब वेटरन्स हैं इस प्रॉम कपल दुनिया के। Long time members of the prom club पिछले 25 मिनट से। और अब उनका काम है इन दो नए मेंबर्स को इंडक्ट करना क्लब में। और ऐसे ही रोहान और सुहाना के नज़रिए से शुरू हो गया School Of Ishq का दूसरा इश्क। लेकिन उन्हें नहीं पता कि Sunaina Aur Rohan तो अभी भी अपने अपने पहले इश्क पर ही फंसे हुए हैं। और इससे पहले कि उन्हें अपने सवाल के जवाब मिलते कि रोहान और सुहाना कैसे प्रॉम कपल बन गए, कि वो चिट्स की क्या कहानी है, क्लास की घंटी बज गई। और अब साढ़े आठ बजे चारों लोग क्लास में घुस गए हैं, दोनों गर्ल्स फ्रंट में और बॉयज़ लास्ट रो में। क्लासेस के दौरान पढ़ाई तो किसी ने नहीं करी। रोहान और सुहाना एक दूसरे को कुछ देर बाद देखते रहते और Sunaina Aur Rohan उन दोनों को एक दूसरे को देखते हुए देखते रहते। तो फिर उन्होंने सोचा कि क्लासेस की ब्रेक में तो उन्हें मौका मिलेगा दोनों को इंटेरोगेट करने का, लेकिन मोस्ट ब्रेक्स में सिर्फ़ जासूसी हो सकी, क्योंकि जैसे ही ब्रेक शुरू होती, रूहान और सुहाना फिर से मैग्नेट्स की तरह चिपक जाते और फिर Sunaina Aur Rohan को भी उनकी तरह लव बर्ड्स होने की एक्टिंग करनी पड़ती। लेकिन जहाँ रूहान और सुहाना बात कर रहे हैं अपनी फ्यूचर सीटिंग अरेंजमेंट के बारे में, Sunaina Aur Rohan सोच रहे हैं कि वो अब क्या करें। एज एक्सपेक्टेड रोहन ऑप्टिमिस्टिक है कि वक्त उनके साथ है। अभी तीन दिन बाकी हैं Prom Night को, कुछ भी हो सकता है। और सुनैना पेसिमिस्टिक है क्योंकि उसे रोहन को याद दिलाना पड़ रहा है कि आज वेंसडे है और प्रॉम सैटरडे नाइट को है, तो टेक्निकली उनके पास सिर्फ दो दिन हैं, थर्सडे और फ्राइडे। ये दोनों अलग अलग ग्लास लेकर बैठे हैं, मेटाफोरिकली ऑफ कोर्स। एक का ग्लास हाफ फुल है और एक का हाफ एम्प्टी।
इसीलिए आज उनका सिर्फ़ एक गोल है, पता करना है कि वो चिट्स का क्या झमेला हुआ। इसीलिए अब हम आते हैं लास्ट पीरियड से पहले लास्ट ब्रेक में, जब फाइनली Sunaina और रोहन सुहाना और रूहान को अलग अलग कर पाए हैं। और अब फाइनली उन्हें मौका मिला है पता करने का कि क्यों उनका प्लान काम नहीं करा। सच में क्या हुआ? इसका जवाब सिर्फ़ एक सवाल दूर है। और आज की कहानी यहीं तक। जस्ट किडिंग ऑल राइट तो सुनो। सुनैना ने सुहाना से पूछा कि ऐसा क्या हुआ जो उसने रूहान को प्रपोज किया। तो सुहाना ने उसे बताया कि सुनैना ने ही तो कहा था कि उसे उस चिट पर एक्ट करना चाहिए। ये सुनकर सुनैना और कंफ्यूज हो गई। तो उसने पूछ लिया, किसका नाम लिखा था उस चिट पर? फिर सुहाना कंफ्यूज हो गई और उसने कहा, रूहान, और किसका नाम होगा? ये सुनते ही सुनैना स्टिल फुली कंफ्यूज्ड अपने आसपास देखने लगी और फिर उसकी आँखें रोहन से मिली और उसे उसकी कंफ्यूजन देखकर समझ आया कि उसकी कहानी भी सेम है। रोहान की चिट पर भी उसे सुहाना दिखा, सुनैना नहीं। लेकिन ये क्यों हुआ? आप भी शायद सुनैना और रोहन की तरह कंफ्यूज्ड हैं इस चिट बिज़नेस को लेकर। ओके I admit मैंने जो सच आपसे कहा था इस कहानी की स्टार्टिंग में, वो झूठ निकला, लेकिन वो सच भी था। क्योंकि सुहाना ने जब अपनी चिट को पढ़ा तो उसे रोहन नहीं, रूहान दिखा। अब ये सुनैना की हैंडराइटिंग की गलती है या सुहाना की सोच की? मुझे नहीं पता, क्योंकि उसे तो अभी तक लगता है कि रोहन उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता। और ऐसा ही कुछ हुआ रोहान के साथ, क्योंकि रोहन ने लिखा तो सुनैना था उसकी चिट पर, लेकिन कहाँ लिखा था? डे वन की सुबह बस में बैठे और बस के एक झटके ने सुनैना को सुहाना बना दिया।
तो Sunaina Aur Rohan का सच जो भी हो, सच में तो यही हुआ कि उनकी full and honestly good intentions के बाद भी उनका प्लान काम नहीं करा। गाड़ी अब पटरी से अलग दौड़ रही है। मैंने आपसे कहा था कि इस कहानी और इस खेल में रोहन, सुनैना, रूहान और सुहाना सिर्फ़ किरदार हैं, लेखक नहीं। क्योंकि ये कहानी, ये खेल, ये ब्लैक होल, इस सब के पीछे एक ही हाथ है। मेरा नहीं, मैं तो सिर्फ़ आवाज़ हूँ। हाथ तो इश्क का है और इश्क की वजह से ही डे थ्री के ख़त्म होने से पहले Sunaina Aur Rohan सैड भी हैं और होपफुल भी। क्योंकि अब जब उन्हें सच पता है, वो अब अपने नए प्लान को बना सकते हैं। वक्त आ गया है दोनों को अपने अलग अलग ग्लासेस, वो हाफ़ एम्प्टी और हाफ़ फुल वाले, को एक साथ एक ग्लास बनाना। नया दिन, नया मौका। और आज की कहानी यहीं तक। I know मेरी ये कहानी को बीच में छोड़कर आगे की कहानी को टीज करने की आदत आपको शायद अच्छी नहीं लगती। इसीलिए मैं आपको एक फुल ऑन स्पॉइलर बताने वाला हूँ। डे थ्री अभी ख़त्म नहीं हुआ है। इस कहानी में एक और किरदार है जिससे आपको मिलाना बाकी है अगले एपिसोड में। मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं School Of Ishq. ये एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे बताइए इंस्टाग्राम पर at L A K S H Y A dot D और अगर आप इस शो को सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम की बायो लिंक पर क्लिक कीजिए टू शो your इश्क। मिलते हैं अगले एपिसोड में, जिसका नाम है डे थ्री रूहाना।